Good morning children. Today we are going to read the poem How Creatures Move and then we will discuss all the questions also. बच्चों जो न्यू वर्ड्स आए उनको भी आपको नोट डाउन कर लेना है। न्यू वर्ड्स लिखना और उनको लर्न करना अपनी हैबिट बना लो बच्चों, आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है आगे चल करके, तो ये अपनी हैबिट बना लो। और बच्चों आज हम इस poem में ये जानने वाले हैं, सीखने वाले हैं कि सबसे ज़्यादा फन कौन करता है, ठीक है। Let us move in different ways and see who has the most fun, कि अलग-अलग तरीक़ों से मूव करें और ये देखें कि सबसे ज़्यादा फन कौन करता है। The lion walks on padded paws, जो लॉयन होता है, शेर होता है, वो गद्दीदार पैरों पर चलता है। पॉज मीन्स उसके जो पैर होते हैं, पंजे होते हैं। पैडेड मीन्स आप समझो गद्दीदार। कुशन देखा होगा आपने, गद्दा देखा होगा ना, तो उसके जो पैर होते हैं वो उस गद्दे के समान होते हैं। वॉक मीन्स चलना। आगे है the squirrel leaps from limb to limb, गिलहरी एक टहनी से दूसरी टहनी पर छलांग लगाती है, जंप करती है, ठीक है। लीप मीन्स होता है जंप, स्प्रिंग या उछलना, छलांग लगाना। लिम्ब होती है टहनी, शाखा या ब्रांच, जैसे कि यहाँ पर इमेज में दिखा रखा है। तो स्क्विरल होती है, गिलहरी होती है, वो एक टहनी से दूसरी टहनी पर छलांग लगाती है, जंप करती है। While fleas can crawl straight up a wall, जबकि फ्लीज होती हैं, मक्खियाँ होती हैं, वो दीवार पर ऊपर की तरफ सीधा क्राउलिंग कर सकती हैं, ठीक है। मीन्स, uh, क्रीपिंग कर सकती है, रेंग सकती है। क्राउल मीन्स क्या होता है? क्रीप करना या रेंगना। स्ट्रेट मीन्स सीधा, अप मीन्स ऊपर, वॉल मीन्स दीवार। And seals can dive and swim, जो सील मछली होती है वो पानी में तैर सकती है और डुबकी लगा सकती है। स्विम मीन्स क्या होता है? तैरना, और डाइव मीन्स डुबकी लगाना। सील एक फिश होती है, ठीक है। The worm he wiggles all around, और जो कीड़े होते हैं वो चारों तरफ हिलते डुलते हैं या टेढ़े मेढ़े होकर चलते हैं। वॉर्म मीन्स कीड़ा, ठीक है, और अराउंड मीन्स चारों ओर, और विगल्स को समझ लें, इसका मतलब होता है to move up and down और from side to side quickly, means टेढ़े मेढ़े होकर चलना। तो जो कीड़े होते हैं वो टेढ़े मेढ़े होकर के चारों तरफ चलते हैं। बच्चों आगे है the monkey swings by his tail, monkey अपनी पूंछ से स्विंग करता है, झूलता है, घूमता है, मूव करता है। टेल मीन्स पूंछ और स्विंग मीन्स मूव करना, झूलना, घूमना। Okay.
And birds may hop upon the ground, और जो बर्ड्स होते हैं वो ज़मीन पर हॉप कर सकते हैं। हॉप मीन्स लीप, स्प्रिंग, यानी कि कूदना, उछलना। हॉप मीन्स उछलना, कूदना या लीप, स्प्रिंग, तो वो, अ, कर सकते हैं बर्ड्स ज़मीन के ऊपर। और spread their wings and sail, और अपने पंखों को फैला करके तैर सकते हैं। कई बार आपने देखा होगा हवा के अंदर जो बर्ड्स होते हैं वो अपने विंग्स को फैला करके ऐसे उड़ते रहते हैं, ठीक है। तो स्प्रेड मीन्स होता है फैलना या फैलाना, विंग्स मीन्स पंख और सेल मीन्स स्विम करना या तैरना। Okay, but boys and girls have much more fun, they leap and dance and walk and run. लेकिन बॉयज़ एंड गर्ल्स जो होते हैं वो इससे भी ज़्यादा फन करते हैं। वे उछल सकते हैं, वे नाच सकते हैं, वे चल सकते हैं और दौड़ सकते हैं, ठीक है बच्चों। बट मीन्स लेकिन, मच मोर मीन्स और अधिक, और ज़्यादा, फन मीन्स मौज मस्ती, मजाक, लीप मीन्स उछलना, स्प्रिंग करना, हॉप करना, और डांस मीन्स क्या होता है, नाचना, वॉक मीन्स चलना, रन मीन्स दौड़ना। तो बच्चों आपको आपके क्वेश्चन का जवाब मिल गया कि सबसे ज़्यादा मौज मस्ती कौन करता है, बॉयज़ एंड गर्ल्स। मीन्स बच्चों आप लोग सबसे ज़्यादा फन करते हो। इसके बाद में बच्चों आगे है न्यू वर्ड्स। पेडेड मीन्स क्या होता है, गद्दीदार, कुशन टाइप के, ठीक है। लिम्ब मीन्स क्या होता है, शाखा, टहनी या ब्रांच। क्राउल मीन्स क्रीप, रेंगना। डाइव मीन्स डुबकी लगाना। Wiggles means to move up and down या from side to side quickly, means टेढ़े मेढ़े होकर के चलना। बच्चों अब है क्वेश्चन आंसर। फर्स्ट है underline all the action words in the poem. इस पोइम में जितने भी एक्शन वर्ड्स आए हैं उनको हमें अंडरलाइन करना है। पहले बच्चों आप समझो एक्शन वर्ड्स होते क्या हैं, कौन से वर्ड्स को हम एक्शन वर्ड्स कहेंगे। Action words simply express an action. किसी भी एक्शन को एक्सप्रेस करने वाले वर्ड एक्शन वर्ड्स कहलाते हैं। Action is done by the subject of the sentence. कि सेंटेंस के सब्जेक्ट के द्वारा जो काम किया जाता है उसी काम को हम एक्शन कहते हैं। जैसे कि read, play, dance, run, jump, study, walk, write, talk. ये सभी वर्ड्स हमें किसी न किसी एक्शन को रेफर करते हैं, किसी न किसी आ, काम को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, एक्सप्रेस कर रहे हैं। तो ऐसे वर्ड्स को हम एक्शन वर्ड्स कहते हैं। ठीक है बच्चों, तो ध्यान रखना एक्शन वर्ड्स कौन से होते हैं। अब हमें अंडरलाइन करना है, तो आप देख लीजिए एक बार दोबारा से इस पॉइंट में कि कौन से कौन से वर्ड जो हैं वो एक्शन वर्ड हैं। जैसे कि फर्स्ट में आप देख लीजिए ये वॉक है, ये भी एक क्या है, एक्शन वर्ड है। लीप, और इसके बाद में क्राउल और डाइव, स्विम, और इसके बाद में आप विगल्स और स्विंग्स, ये भी क्या हैं, एक्शन वर्ड हैं। उसके बाद में आप देखो हॉप, ये भी एक्शन वर्ड है। और इसके बाद में हम आगे चलते हैं, तो स्प्रेड ये भी क्या है, एक्शन वर्ड है। और इसके बाद में सेल करना, ठीक है, ये भी एक एक्शन है। और इसके बाद में लीप, डांस, वॉक, रन, ये सभी वर्ड्स जो हैं एक्शन वर्ड हैं। हमें इन वर्ड्स से ये पता चलता है कि कोई ना कोई काम हुआ है, कोई ना कोई एक्शन हुआ है। ठीक है बच्चों, इसके बाद में आगे है talk time. Why do boys and girls have the most fun? तो आपका आंसर होगा boys and girls have more fun because they can leap, dance, walk and run around. इसलिए सबसे ज़्यादा वो फन रखते हैं। बच्चों अब है लेट्स राइट। फर्स्ट है match the words in column A with those in column B. हमें कॉलम ए को बी से मैच करवाना है। जैसे कॉलम ए में लिखा है लॉइन, तो लॉइन क्या करता है, वॉक करता है, तो हमें वॉक से इसको मैच करा देना है। स्क्विरल क्या करती हैं, लीप करती हैं, तो हमें लीप से इसको मैच कराना है। फ्लीज क्या करती हैं, क्राउल। सील्स क्या करती हैं, सील्स करती हैं डाइव, तो डाइव कहाँ रह गया, डाइव नीचे है, तो ये रहा डाइव। और वॉर्म्स क्या करते हैं, वॉर्म्स रिगल करते हैं, तो हमें वॉर्म्स को रिगल से मैच कराना है। मंकीज़ क्या करते हैं, मंकीज स्विंग करते हैं, तो मंकीज़ को स्विंग से मैच करवा देना है। और इसके बाद में बर्ड्स क्या करते हैं, बर्ड्स करते हैं हॉप, तो हमें बर्ड्स को हॉप से मैच करवा देना है। ठीक है, इसके बाद में आगे है दूसरा, now make sentences of your own using the matching words. ठीक है, जो अभी हमने ऊपर वर्ड्स को मैच करवाया, हमें ऐसे ही कुछ सेंटेंस क्रिएट करने हैं, कुछ सेंटेंसेस लिखने हैं। ठीक है, तो आप इसमें लिख सकते हैं जैसे कि the lion walks in the forest fearlessly. जो लॉइन होता है वो जंगल में बिल्कुल निडर होकर के चलता है। दूसरा सेंटेंस लिख सकते हो, the squirrels leap around in the mango tree. फिर the fleas crawl on the kitchen wall, the worms wiggle on moist soil, the monkeys swing from one tree to another, the birds hop on the garden. तो इस तरीके से आप ये सेंटेंसेस क्रिएट कर सकते हैं। जिन वर्ड्स को हमने यहाँ ऊपर मैच करवाया उनको यूज़ करते हुए हमें सेंटेंस क्रिएट करने हैं। आप और भी आ, कई सेंटेंस क्रिएट कर सकते हैं। बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है arrange these movement words from slow to fast. हमें स्लो टू फास्ट ऑर्डर में इन वर्ड्स को सेट करना है, अरेंज करना है। मीन्स स्लोवेस्ट सबसे पहले और फास्टेस्ट सबसे बाद में। तो सबसे स्लोवेस्ट वर्ड इसमें कौन सा है, क्राउल, तो एक नंबर पे ये, और हॉप सेकंड पे, और वॉक थर्ड पे, और रन आ जाएगा फोर्थ पे। यदि हमें कहा होता कि आप फास्ट टू स्लो लिखें तो हमें इस ऑर्डर को उल्टा करना होता, अपोजिट करना होता, पहले सबसे फास्टेस्ट और सबसे लास्ट में स्लोवेस्ट लिखना पड़ता। ठीक है, फोर्थ है underline the letters which are silent in the following words, कि जो वर्ड्स आगे दिए हुए हैं इनमें जो लेटर साइलेंट है उन लेटर्स को हमें अंडरलाइन करना है। पहले आप समझ लीजिए साइलेंट लेटर क्या होते हैं। जिस वर्ड में यदि किसी लेटर का साउंड नहीं आता तो उन लेटर्स को हम साइलेंट लेटर्स कहते हैं। जैसे कि वॉक में देखिए, हम इसको वॉक पढ़ रहे हैं जबकि इसमें एल भी है। एल का साउंड कैसा निकलता है? ल। लेकिन हम इसको वॉक पढ़ते हैं, इस एल को पढ़ते ही नहीं है। इट मीन्स यहाँ पर एल क्या है? साइलेंट है। ऐसे ही स्ट्रेट में तो जी एच है, इसका साउंड हम नहीं बोलते। मोर में जो ई है इसका भी हम कोई प्रोनाउंसिएशन नहीं करते। मीन्स आप साइलेंट लेटर्स का मतलब ये समझिए, यदि उस लेटर को हम उसमें से निकाल भी दें, जैसे कि मैंने M O R E more में से ई को मैंने हटा दिया, तो भी हम क्या पढ़ेंगे, इसको मोर ही पढ़ेंगे, ठीक है। यानी कि जिन ले-, लेटर्स के होने ना होने से आपके प्रोनाउंसिएशन में कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उन लेटर्स को हम साइलेंट लेटर्स कहते हैं। हालांकि उसका मीनिंग बिगड़ जाएगा, शब्द बिल्कुल उसका नाश हो जाएगा, अर्थ का बेअर्थ हो जाएगा, लेकिन प्रोनाउंसिएशन वो का वही रहेगा, ठीक है। ऐसे कोर्ट में जो जी एच है ये अपने आप में क्या है, साइलेंट है। काम जो है इसमें भी एल साइलेंट है, टाक में भी एल साइलेंट है, ठीक है। हमने इनको अंडरलाइन करना है, अंडरलाइन आपको कर देना है। बच्चों आगे है say aloud, squirrel, question, queen, kilt, quit, quiet. आपको इनके मीनिंग भी पता होनी चाहिए कि इन वर्ड्स के मीनिंग क्या है। स्क्विरल मीन्स गिलहरी होती है, क्वेश्चन मीन्स प्रश्न, क्वीन मीन्स, uh, the wife of a king means रानी, किल्ट मीन्स रजाई, और क्विट मीन्स शांत, और क्वाइट मीन्स काफ़ी हद तक, ठीक है। और आप इसको भी रीड कर सकते हैं, squirrel squirrel on the tree, running quick as can be, quickly quickly come catch me. इसके बाद में आगे है what do you do when you are bored, कि जब आप बोर होते हो तो क्या करते हो। जैसे कि इसमें कुछ एग्जांपल्स दिए हुए हैं। Lakshmamma sings a song when she is bored, जब वो बोर होती है तो वो गाना गाती है। Ratnakar reads a book, Ratnakar किताब पढ़ता है। Gopal talks to his friends, Gopal अपने दोस्तों से बात करता है। Anjaneya writes a story, Anjaneya जो है स्टोरी लिखता है। Nilamma goes for a walk, Nilamma walk के लिए जाती है। प्रभाकर गोज टू स्लीप, और प्रभाकर सोने जाता है। What do you do when you are bored, और आप क्या करते हो जब आप बोर होते हो। तो आप बच्चों बताएं कि आप क्या करते हो जब आप बोर होते हो। I love listening to music and, uh, watching television when I get bored, या अदरवाइज जो भी आप करते हो जब आप बोर होते हो तो आप लिख सकते हो इसमें। तो बच्चों इस तरीके से आपकी ये, अ, poem और आपके क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट हुए। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट करिए, साथ में, अ, मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching.